प्रधानमंत्री NARENDERMODI के थाईलैंड दौरे की और आज उनके थाईलैंड दौरे का दूसरा दिन है। तो आज पीएम मोदी भारत-आसियान और आरसीईपी सम्मेलन में हिस्सा ले सकते हैं। शनिवार को पीएम मोदी ने भारतीय समुदाय की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम में जम्मू कश्मीर का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि भारत ने आतंकवाद और अलगाववाद के पीछे के एक बड़े कारण को नष्ट कर दिया है। अनुच्छेद 370 के अधिकतर प्रावधान निरस्त किया जाना और उसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया जाना आतंकवाद और अलगाववाद पर चोट है। वहीं पीएम मोदी ने जब कश्मीर के संबंध में बात की तो वहां मौजूद करीब 5000 लोगों ने खड़े होकर जबरदस्त तालियों से उनका अभिवादन किया। उन्होंने कहा कि आप जानते हैं कि भारत ने आतंकवाद और अलगाववाद के बीच बोए जाने के पीछे के एक बड़े कारण से छुटकारा पाने का फैसला किया। और मोदी ने यहां पर एक इंडोर स्टेडियम में आयोजित स्वस्ति पीएम मोदी कार्यक्रम में कहा कि जब फैसला सही होता है तो इसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनाई देती है और मैं थाईलैंड में भी ये सुन सकता हूं।